नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। रिलायंस की वीक एनालिसिस की वीडियो है। अपना जो ये वीक है, आज तो खैर मंडे है, छुट्टी है दोस्तों। अपने मार्केट की बकरा के ओकेजन पे वर्ल्ड मार्केट खुला है, कुछ वहाँ ज़्यादा उथल पुथल होती है तो शाम को मैं निफ्टी बैंक निफ्टी की एक अलग से वीडियो बना दूंगा। अदरवाइज जो मैंने वीडियो बना रखी है वो एनफ है। जो ट्रेड प्लान वहाँ डिस्कस किया हुआ है वही हमें कल के दिन एटीन्थ ऑफ अगस्त के दिन फॉलो करना है, ठीक है। तो आइए रिलायंस का एनालिसिस को शुरू करते हैं। और एटीन्थ ऑफ जून, ठीक है, एटीन्थ ऑफ जून से लेके ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून, ये चार दिन में रिलायंस क्या कर सकता है उसको एक बार एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। शुरू करने से पहले एक बार Disclaimer को देख लेते हैं दोस्तों। इसको पढ़ना मैंडेटरी है, अनिवार्य है। कृपया करके बिना इसको पढ़े समझे मेरी वीडियो पे आप आगे मत बढ़िए, ठीक है। एजुकेशनल के पर्पज से ये वीडियो है, किसी को भी ट्रेडिंग करने की सलाह नहीं दी जा रही है। ये है दोस्तों रिलायंस का चार्ट आपके सामने, यही देख रहे हैं पिछले तीन चार महीनों से इसी प्रकार से मैं एनालाइज कर रहा हूँ इसको। जो हमने लास्ट वीक डिस्कस किया था वो क्या डिस्कस किया था कि भैया इसको 2024 जब शुरू हुआ था ये यहाँ घुस गया था, उसके बाद से ये सिक्स्थ मंथ चल रहा है, ये है इसकी रेंज, ठीक है। तो यहाँ पे जो ट्रेड बनता है वो यही बनता है कि आप इधर कहीं सेल कर सकते हो, इधर कहीं इस ग्रीन बॉक्स में बाय कर सकते हो। इसके बीच में ये जो जगह है, यहाँ पे जो जगह, ये जगह ट्रेड करने लायक नहीं है, अवॉइड करना है इसको, ठीक है। इस प्रकार से कुछ आपके साथ डिस्कशन किया था मैंने लास्ट वीक में। हुआ क्या है, बहुत छोटी सी रेंज में मार्केट ही बहुत छोटी सी रेंज में चला है, ठीक है। हालांकि जो फ्राइडे वाला दिन था दोस्तों, फ्राइडे वाले दिन दो स्टॉक, एक रिलायंस और एक एचडीएफसी बैंक, ये दोनों ही थे जो झंडा बुलंद करके खड़े हुए थे और जिन्होंने मार्केट को खींच के रखा, ठीक है। ये देखिए फ्राइडे वाले दिन इसने लोअर लेवल भी टच किया है, ठीक है, और एक भयंकर तेजी के साथ ये निफ्टी को खींच के ले गया। 29, मतलब कम से कम 2% की तेजी थी इसमें लास्ट के बारह एक बजे के बाद की बात की जाए तो, ठीक है। तो बड़ा कंट्रीब्यूटर, और उधर एचडीएफसी बैंक भी। तो इन दोनों स्टॉक की, जो बहुत हैवी वेट स्टॉक है, इन दोनों स्टॉक की जो फ्राइडे की कैंडल बनी है वो बहुत ज़बरदस्त बनी है भाई। रिलायंस की बात कर लो और एचडीएफसी बैंक का मैं एनालिसिस आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। ना इधर आप देखेंगे तो फ्राइडे को इसने भैया हाईएस्ट क्लोजिंग के साथ बंद किया है अपने चार्ट को, पूरे वीक की अगर मैं बात करूँ तो, तो आप देखेंगे अगर मैं वीकली चार्ट पे जाता हूँ तो आपको एक अच्छी कैंडल दिखेगी उधर, ठीक है, ये बढ़िया, पिछले वीक की क्लोजिंग से ऊपर है ना, रेड क्लोजिंग है इधर, ये वही एग्जिट पोल और ये रिजल्ट वाला वीक है, उसके ऊपर क्लोज किया है, ठीक है। पर इधर आप क्या ट्रेड ले सकते हैं? नहीं। देखिए इसमें दो प्रकार से ट्रेड बनता है, सीधी सीधी बात है। ये इसने हाँ एक ब्रेकआउट दिया था जब इसने 3020 के ऊपर क्लोज दिया था, ठीक है। ये ब्रेकआउट था, नकली ब्रेकआउट, बिकॉज अगले दिन रिजल्ट आया तो ये इसने इस रेंज को भी टेस्ट किया जो इसकी डिमांड वाली रेंज है, ये वाली रेंज इसकी सप्लाई हुआ, यहाँ पे आके लोग माल छोड़ देते हैं। तो इसको ट्रीट कैसे करना है आपको, मतलब यहाँ पे अगर ट्रेड आप करने की सोचे रिलायंस में, या रिलायंस से इंडिकेशन लेने की सोचे कि भैया निफ्टी को सपोर्ट कर रहा है, क्या कर रहा है। देखिए दोस्तों छः महीने से अटका हुआ है, ये आपको भी पता है, इसी रेंज में साढ़े पाँच महीने लगा लीजिए चलो, ठीक है। तो इसका जो ब्रेकआउट का लेवल है वो यही है, इस लेवल के ऊपर ये निकलेगा, क्लोज करेगा तो ही घर में कॉल कैरी करके जाना है। और यहाँ पे चिंदी चोरी करके पाँच पॉइंट दस पॉइंट ये सब ट्रेड रहने दीजिए, अवॉइड करिए, कुछ नहीं कर सकते आप, ठीक है। तो बाय का ट्रेड या तो ये सपोर्ट टूट के इसके ऊपर क्लोज करे तो है, वो ये लेवल है, ठीक है, जो कि फिलहाल दूर है। दूसरी चीज, बाय का ट्रेड कहाँ से बनेगा, या आपको ये इस ग्रीन जोन में दिखे, ये आपको इस ग्रीन जोन में दिखे। ये ग्रीन जोन कहाँ है अभी, ये सत्ताईस सौ साठ सत्तर के आसपास है, तो इसको भी हम डिस्कस अब नहीं करते, ये है बिकॉज कहाँ पर, इस जगह, ठीक है। नाउ सिनेरियो नंबर टू, क्या सेल कर सकते हैं? देखिए सेल का अटेम्प्ट आप तभी ले सकते हैं जब ये आपको तीन हज़ार के आसपास दिखे, इस वाली रेंज में तीन हज़ार के आसपास दिखे, एसएल लगा के तीन हज़ार बीस की क्लोजिंग अबव आपका एसएल है, आपका एसएल है तीन हज़ार बीस के क्लोजिंग अबव, ठीक है। अब मान लीजिए कि बारह बज रहा है, एक बज रहा है और इसने तीन हज़ार बीस को काट दिया, ऊपर ट्रेड करने लग गया, तो क्लोजिंग का वेट करना है या क्या करना है, ठीक है। एक नंबर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, अगर वो नंबर कट जाता है तो फिर क्लोजिंग का वेट नहीं करना है। ये नंबर है थ्री ज़ीरो थ्री टू, ये नंबर अगर स्क्रीन पे कट जाता है तो आपको क्लोजिंग का वेट नहीं करना, आपका एसएल हिट हो गया। फिर मेरी तरफ से बाइंग रिवर्स कर लो गाड़ी, बाइंग की गाड़ी में बैठ जाओ, बस इंश्योर कर लेना थ्री ज़ीरो टू ज़ीरो के ऊपर क्लोजिंग आए उस पर्टिकुलर डे में, और घर में कॉल को लेके चले जाइएगा। तो फिलहाल ये सिनेरियो है जो हमको डिस्कस करना है कि अगर ये इस रेंज में एंटर करता है तो ये रेंज है टू नाइन एट ज़ीरो से लेके थ्री थाउज़ेंड। हमेशा इसने पलटी मारी है, देख सकते हैं आप, टिकता नहीं है यहाँ पे। बहुत ऐसा एक इस पाँच छः महीने के बहुत एग्जाम्पल है। तो यही सिनेरियो बनता है तो आपको डेफिनेटली पैसा बन जाएगा। यहाँ बीच में नहीं करना है कुछ, ये ट्रेडेबल कर, ये ट्रेड करने लायक जगह नहीं है। आप ऐसे ऐसे अपना पैसा खराब करेंगे, ठीक है, ऐसे ऐसे करके अपना पैसा खराब करेंगे, तो इधर नहीं छेड़ना है, ठीक है, इधर इसको नहीं छेड़ना है। आई होप मैंने बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया है। एक बार आप सेल का अटेम्प्ट ले सकते हैं, कहाँ पे तीन हज़ार के आसपास अगर आपको मिलता है, एसएल ऑन स्क्रीन थ्री ज़ीरो थ्री टू और या फिर क्लोजिंग मिल जाए आपको थ्री ज़ीरो टू ज़ीरो के अबव। और अगर एसएल हिट हो जाता है उस पर्टिकुलर डे में तो गाड़ी को रिवर्स कर लेना, यू टर्न बाय की गाड़ी में बैठ जाना है। जस्ट इंश्योर कि इस लेवल के ऊपर ही क्लोजिंग आए, आप घर में कॉल कैरी करके जा सकते हैं, ठीक है। तो यह है दोस्तों रिलायंस का एनालिसिस, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। और ऐसा कुछ नहीं होता जैसा मैं बोल रहा हूँ, अवॉइड भाई, है ना। गेंद को आप तभी तो हिट करोगे जब आपके पाले में आएगी, टेस्ट मैच की तरह नहीं तो छोड़ते रहो, देखते रहो, नहीं भैया ये फंसाने वाली बॉल्स हैं, कीपर के पास कैच चला जाए, ठीक है। तो ये है दोस्तों, वाह क्या मतलब फ्लैग भी बना हुआ है ना। चलिए, तो ये है दोस्तों एनालिसिस रिलायंस का, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.